स्वागत फ्रेंट्स आपके अपने होम साइस चैनल में आसा करती हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और क्रम वाइच पढ़े जा रहे होंगे ठेक है ना पढ़ते रहे ये फ्रेंट्स ये कहीं भी आपके लिए घराब नहीं सिद्ध होगा ठीक है ना कहीं ना कहीं आप सही लाइड में आपको लाने के लिए तयार करेगा ठीक है ना सो आईए फ्रेंट्स देखते हैं हम लेशन पार्ट सॉरी पार्ट साथ पढ़ रहे थे लेशन सेवन पढ़ रहे थे जिसमें क्या है पोषड और पोषड से संबंधित जानकारिया है ठीक है ना बहुत इंपर पोषड तत्व पर और अधर चीजों का कैसे प्रभाव पढ़ता है ठीक है ना यह नहीं है कि हम सारे पोषड तत्व घर के अंदर हमारी आ जा रहा है हम खा ले रहे हैं तो बस वही तक ठीक है नहीं ठीक है ना इस पर हमने देखा था कि क्या सांस्कृतिक धार्मिक अच्छा स्वास्त और पोषड कैसे सहायक तत्था लाप प्रद होता है ठीक है आप देखिए कैसे वो लाप प्रद होता है आपके लिए आप स्वहम आपने आपको परकिये कि अगर आप आपका अच्छा स्वास्त है अच्छी तरीके से पोषड प्राप्त कर रहे हैं तो अच्छा स्वास्त है है और वो किस तरह से अपके सवास्त के लिए लापप्रद हैं अपने य इर्द गिर्दे देखें तिकलने आसपास देखिएं आप देखेंगे कि अच्छे स्वास्त वाले लोग 260 प्र प्रशन अचींत होते हैं दूसरों से अधिक काम्ये कर सकते हैं स्वस्त माता पिता अपने बच्चों को अच्छी तरीके से देख भल करते हैं और स्वस्त बच्चे प्रायक खुश रहते हैं ठीक है ना तथा पढ़ाई में अच्छा परीडाम आता हैं है ना इस प्रकार जब कोई स्वस्त होता है तब वह अपने लिए अधिक रचनाशील होता है और समुदाय स्वस्त पर गतिविदियों में शक्रिय रूप से भाग ले सकता है अधाया इस्वस्त है कि यदि व्यक्ति भूखा और पोशड का शिकार है तो उसका स्वास्त अच्छा नहीं हो सकता है और वह समाज का उत्पादक मिलंसार तथा सहयोगी सदस से नहीं बन सकता है वाकई नहीं बनेगा अब मालीजी आप पोशक तत्तों को नहीं ले रहे हैं तरह तरह रोगों से ग्रसित हैं समस्याव से प कुछ ज्यादा ही खा ले रहे हैं, तो क्या हो रहा है, ये वोमिट टाइप में आपको लग रहा है, सही तरीके से नहीं ले रहे हैं, तो आखों की रोसनी वो है, चलने में थोड़ी देर ही चलते हैं, हसना बोलना बैठना अगर थोड़ी देर करते हैं, तो क्या है आपको ठक कारियों को करने में आप प्रशनिचीत रहेंगे नहीं ना और यदि कोई कोई व्यक्ति है वो दिखिए स्वस्त है लंबा चोड़ा है जो भी आपकी हाइट है हाइट के अधılmış वेट के एक्रडिंग अगर पोषत तक्त्तो को आप ले रहेंगया ना तो हमीशा आप खुश रहेंगेंया जैल्दी रहेंगा ना rubber भी करेंगे घपी हरेंगे हमीशा हीज ठीक है ना तो परस्ट पोश्त तत्त्तो को ले रहेंड़ा वह रहेंगे वही प्रश्थ है तो अपने बच्चों को भी दे रहे हैं, तो बच्चे भी क्या कहा जा रहा है, कि पढ़ाई में मन लगेगा, अच्छे परीडाम आएंगे, वो खुश रहेंगे, क्यों ना खुश रहेंगे, ठीक है ना, जब पोशक्तत तो हमारे सरीर के अंदर एनरजी रहेगी, प्रोटीन है, वसाइज जो भी है पोशक्तत तो सभी के मात्राएं सही रहेंगे, तभी तो हमारे क्या मन लगेंगे कारिय करने में, वैसे बच्चे का भी मन लगेगा, पढ़ाई करने में, इसलिए देखिए आपके साथ क्या बच्चों को भी सामिल कर रहा है, ठीक है ना, बच्चे जब तंद्रूस्त नहीं रहेंगे, हेल्दी नहीं रहेंगे, तो कैसे, आधे गंटे बैठेंगे, फिर लगेंगे सोने, उन्हें जबाई आने लगेगी, वो सोने लगेंगे, भागने लगेंगे इथर उथर, ठीक है ना, ठाकान से सो जाएंगे, सुबह कूठेंगे, तो क्या एनर्जी फुल नहीं मैसूस करेंगे, ठीक है ना, तो सबका आसे किससे है, पोशक तत्तों से, और इसी की कमी हो रहे है कि आजकल बच्चों में भी क्या होता है, आप देख रहे हैं, बच्चों की स्थिती भी खराब चले, इतने छोटे छोटे बच्चे हैं, उन्हें चसमें लग गए हैं, इन्हें छोटे-छोटे बच्चे हैं, खुम मोटे तगड़े हो गए हैं, तो ये मोटापा अच्छी थोड़ी नहीं है, बिलकुल नहीं है, ठीक है ना, तो सही वे में पोशक तत्तों को लेजिए, और हेल्दी रहिए, स्वस्त रहिए, और प्रशन चीत रहिए, ठीक है ना, प्रशन चीत रहिए, तभी आप अपने कारियों को धैनिक जीवर में प्रती दिन करते करते आगे बढ़ेंगे, ठीक है, फिर चाहे पढ़ाई को ही लेके, अब माल लिजे, आप पढ़ रही हैं, अगर घर की महिला हैं, आप कारिय करने के साथ भी पढ़ाई का भी काम कर रही हैं, तो आप एक बेटर पोशक तत्व लेंगे, तभी तो अन्य कामों को भी करेंगे और पढ़ेंगे भी, देखिए सारीरिक और मांसिक दोनों करियाओं को आप कर रही हैं, ठीक है ना, सो ठाइम से अपनी आप का भी ध्यान दीजिए, है ना, यह नहीं कि हां सबको खाना दे दिए, सबको सबका लंच दे दिए, सबका नास्ता लगा दिए, हम सबको इखा लिया पी लिया, अच्छा चलो हम पढ़ने बढ़ेंगे, आप भी थोड़ा खाईए, फिर पढ़ने बढ़ेंगे, आप स्वाय अपना भी ध्यान दीजिए, ठीक है ना, आइए देखते सारडी क्या बताता है, सारडी है, इस्टितम पोशडातमक इस्तर, महत्वपूर है क्योंकि यह है, अब देखिए, इस्टितम पोशडातमक इस्टितम का मतलब होता है, जरूरी पोशक्तत्व, क्या है, जरूरी पोशक्तत्व, ठीक है ना, अब में दाल मेंसन है, ना कोई फली वाले आइटम है, ना कोई ऐसे प्रोटीन वाले तत्व है, आलू की सबजी ले लिजे, चावल रोटी खाके, दो दिन, चार दिन पान दे, ऐसे आपको अच्छा लगता है, तो खा लेजे, तो इसे क्या कहेंगे हम, कि बस पेट भरने वाला भ स्थाइड वाले चीजें, जैसे राज्मा है, यह क्या हो गया, मटर हो गया, यह देखते हैं ना, सफेज चना आता है, लाल चना, जाना, काला चना, अतीनी सब फली है, तरह-तरह की डाले हैं, मुण की डाली बहुत सारी डाले हैं, तो इन सबों कु मेंसन करिए, stiff में ना तो इसे अब क्या इश्टतम पोशडातमक तत्वे से कहा जाएगा कुल मिला के उसी को कहा जा रहा है कि यह महत्वपूर क्यों है आईए हम देखते हैं अब पहला क्या है सरीर का वजन बनाए रखता है ठीक है ना आप सही मातरा में पोशडातमक तत्वे अब यह नहीं कि बहुत ज्यादा आप क्या कर रहे हैं चावा ली ले ले लेजे बहुत ज्यादा आलू की सबजीयां खाईए तो क्या है कार्बो हाइट्रेट आप ज्यादा ले रहे हैं तो वजन क्या होगा बैलेंस सही नहीं रहेग तो धेखते हैं नेRight 생 बंते हैं दितना जब सही मात्रा में यॉजज क्या लेते हैं प्रोटीन लेते हैं बहुत ज्यादा भी कोई चीज क्या पंता है आपके खराब काम करता है ठीक है ना तो उसे कहा जाता है अब देखिए पेशिया सुद्रीर रहेंगी तो आप मजबूत रहेंगे हिस्ट्र पुरुष्ट रहेंगे कार्य करने की सक्ति बढ़ेगी ठीक है ना वो जब सुद्रीर रहेंगी तो अगला देखते हैं और शक्तक्ता के जोखिम को कम करना और शक्तक्ता के मतलब क्या होता है कि मतलब आपके अंदर जब इन चीजों को मेंसन करेंगे ना इस्टतम पोशक्तत तो क्या होगा किसी कार्य को करने में आपका मन लगेगा ठीक है ना किसी भी कार्य को करने में मन लगेगा रूचिबूर्ड आप अपने आपको महसूस करेंगे कोई भी कारे कर रहे है तो उसमें आपको परिशान ही नहीं महसूस होगी ठीक है ना श्रूगोव को लड़ने की छमता आपकी अंदर हो गी तह से को हमें पाच बजी पढ़ना है तो ट्यूसन जाना है फिर हमें आगे आधे गंटे घर पर पढ़ना एक गंटे घर पर पढ़ना तो वो बैठ जाएंगे क्योंकि वो क्या है healthy है स्वास्ता है ठीक है ना अगला देखते हैं संक्रमर से बचने के लिए प्रति रोधक चमता का प्र है हमारी जो अंदर की सारीरिक क्रियाए होती है वो उसके सच्चम होती है तैयार होती है ठीक है ना दूसरा दिखते हैं सारीरिक और मारत सिक तनाव से निपटने में मदन मिलता है, आप पोशक ततों को सही मातरा में ले रहे हैं, तो कोई आपके अंदर जंजट बावाल दुख तकलिफ नहीं आएगा, ठीक है ना, आप एनर्जी फुल है, तो आप सोच लेंगे कि अच्छा ये बात है, ठीक है, ऐसे ही हल कर लेंगे, ठीक है न यहाँ बैलेंस की कमी आ रही है, ठीक है, अगले महीने में सेटिंग कर लेंगे, अब ही ऐसे काम कर लेते हैं, ठीक है ना, तो कोई आपको ना सारीरी तनाव होगी, और नहीं मांसिक तनाव होगी, अगला देखते हैं, उत्पादक्ता को बहतर बनाना, उत्पादक्ता का मत मतलब किसका है कि आप आप मान लिजे एक बिद्यारती है ठीक है ना बिद्यारती के तौर पर क्लास ले रहे हैं तो आप बिद्यारती है आप सही मात्रा में कुल मिला के सब का पोशक तत्तों से ही सम्मनित है जब आप सही मात्रा में पोशक तत्तों को लिए हैं तो आप कौन सा काम कर रहे हैं किस चीज का कारी कर रहे हैं पढ़ने का काम कर रहे हैं ना देखने का काम कर रहे हैं तो आप सही वे में एनर्जी फुल है तो आपको पढ़ने में मन करेगा कि इस लाइन को क्या समझाया जा रहा है इस लाइन को क्या समझा रहा है और रूची आपकी पैदा वह पढ़ने की कार्य छम्ता में ब्रिध्धी होगी तो उसी को कहा जा रहा कि उत्तुपा दकता को ब्रीध्टर बनाना इसकी उत्तुपातो आपको करेगा मामी खाना बनाने काम कर रही है वो तरह तरह का बना देंगी यह की दिन में, देखती हैं, दो किसम की सब्जी बना देती हैं, तीन किसम की सब्जी बना देती हैं, तरह तरह की सब्जी बना देती हैं, और भी चीजे उसमें में संग कर देती हैं, अगर किसी को तकलीफ है, तो चावल दाल रोटी सब्जी बना कर रख दिया हो गया, बत ख कर रहा है ठीक है ना उत्पादकता अर्थात कोई भी कारिया आपका फिर चाहे पढ़ने का काम होके बच्चों के आपका या फिर कोई घर का काम होके आर्थिक किस्तिति को लेके पापा का आफिस का काम होके किसी भी कारिय में दोड़ दोड़ के बस के चड़ना आप फुल है तब ही तो दोडते हुए बस कोई लुझ पुंजर है तो बसको दोड़के पकड़ेगा जब तक बस दो मिनट के लिए रुकेगा नहीं वो चढ़ेगे नहीं से ठीक Funե अब देखिए यह उत्पादक्ता कैसे आपका सही रहता है जब सही मात्रा में यह आप क्या लेंगे आहार लेंगे ठीक है ना इश्टतम पोशक्तत्व लेंगे अब यह नहीं कि बस पेट भरने के लिए जो भी मन किया वही खाली है पेट भर गया नहीं उससे नहीं मतलब होत है इश्टतम पोशक्तत्व माने जरूरी पोशक्तत्व हमने आपको बताया जरूरी पोशक्तत्व अर्था तो उसमें पोशक्तत्व की मात्रा रहे ठीक है ना अगला देखे अच्छा स्वास्त है जब हम अच्छी तरीके से पोशक्तत्व लेंगे तो हमारी कार्य में क्या दोनों सही रहेगा तो हमारा कारी सही सेवाओं सुविधाओं तक पहुचना ये भी सही होगा सिच्छा और कौसल हमारे सिच्छा मतरब पढ़ने में हमारा रूच लगेगा और हमारे कौसल अर्था हम अभी एक चप्टर ये पढ़ लिए हैं तो हमारा कौसल है हमारे अंदर इतना शामर्त है कि यह देख लिए तो चलो दूसरे subject में इतनी तायारी यह भी कर ले दें, दस question ही देख लेते हैं, पाच question ही देख लेते हैं, यह कौसर, अच्छा परियावरण, अच्छा परियावरण भी हमारा साथ देता है, अब देखिए ठीक इसके recording आप positive पे आईए, अगर आप पोशक तत्यों को नहीं लेते हैं, तो कारिये कैसे, आपको पहले हमने positive बताया, अब देखिए अगर ये चीजे, इन चीजों को आप negative way में रख दीजिये न, तो देखिए आपको कैसे प्रभावित करता है, तब आप समझेंगे उत्पादक्ता को अच्छी तरी नीद आ गई, ठकान हो गई, बंद कर दीए, ठीक है न, ना समझने की कोशिस किया, आप समझ भी नहीं तब आएगा, अगर उचीत आहार नहीं ले रहे हैं, तो ठीक है न, इस्टतम पोशक तत्तों को नहीं ले रहे हैं, तो ये भी आपके कारी को प्रभावित करेगा, आप यहीं नहीं है, कि पोशक तत्तों आप घर के अंदर आपके पापा ला दे रहे हैं, आपके बाबा ला दे रहे हैं, मम्मी ला दे रहे हैं, आप खा ले रहे हैं, चाहे अधर सभी सदर से खा ले रहे हैं, तो बस वहीं तक पोशक तत्तों मिला हैं, ठीक है न, स्वच् तो यह भी प्रभावित करता है अर्था था में स्वच्छ वाता वरण में रहना चाहिए तब ही हमारा स्वास्त सही होगा ठीक है यहां देखिए सेवाओं और सुभिधाओं तक पहुचना अब सेवाओं अगर आपकी स्वस्थता अच्छी रहेगी तो सेवाओं और प्विटर के जरीए पढ़ पाएंगे नहीं ना सेवाओं सुभिधाओं भी आपकी सही होनी चाहिए कि हां वहाँ सी नेटवर्क मिल जाए वो चीजे मिल जाए तो यह भी सब इससे संबंधी तो सिच्छा और कौसल अर्था पढ़नी और पढ़ानी कि दोनों कौसल होनी च सीखे जा रहे हैं ठीक है न अच्छा परियावराण और परियावरण भी अच्छा होना चाहिए तब ही किसी कारी की उत्वादक्ता बढ़ेगी अर्थाथ पढ़ने का मन लगेगा आप जहां बैठे हैं वहां तरह तरह की बदभू आ रही है इसमेल आ रही है फैक्टरी है वहां दुरगंद फैल लहा है तो आपके दिवांग में सोचिए अगर गंदी बदबू आ रही है एक साथ तो क्या आपका पढ़ने में मन लगेगा नहीं नहीं लगेगा तो उसी चीज को यहां पर मेंसन किया गया है उत्पादक्ता से ठीक है ना देखिए उत्पादक्ता के लिए अपेच्छित स्वास्त और पोशडात्मक योगदान ठीक है ना समझ में आगे ना कि यह किस तरह से उत्पादक्ता अर्था कोई विक्कारिय करने में आपके लिए यह कैसे किस तरह से सहायता करता है आगे देखते हैं अब देखिए यहां पर बहुत इंपर्टेंट है जिस घर में बच्चे हैं ठीक है ना बच्चों की सिच्छा के लिए अच्छी पोशडात्मक इस्तिती के लाभ और शारान सदर्साइगा है देखिए किस वे में आप रहेंगे तो आपको कहीं से ना यूटूब से देखने की जरूरत है और ना कहीं से सोचने समझे इसलि प्रभाव देती हैं अर्थाथ पोशडात्मक का मतलब है अगर आप पेरेंट से हैं आपको लग राएगी पनीर अच्छा है लौकी अच्छा है तरोही अच्छा है पालक अच्छा है जो भी ग्रीन वेजी टेवल है जो भी फूरूट है अच्छे है बहुत बच्चे बच् खाने लगेंगे, तब तक के लिए आप उनके जो निवाले हम खिलाते हैं, निवाले में छिपा, छिपा के खिलाइए लौकी की सब्जी, तरोई की सब्जी, जाएगा, बच्चे के चरील की अंदर जाएगा, तो पोशक पत्तव ही तो देगा, वो तो यह नहीं कहेगा, कि मा आप देखती है ना कि यशोदा मा भी क्या करती है ऐसे निवाला ले ले की दोड़ती थी कानाजी के पीछे क्यों दढ़े उससे भी तो हमें सीख मलता है ठीक है ना तो आप भी अपने बच्चों को मैं आपसे जरूर कहती हूं मेरे मेरे बात पर अमल करके देखिए कि अगर आप एक महीनी अपने बच्चे का ऐसे ध्यान देजिए ना तो देखिए आपके बच्चे में बहुत अंतर आएगा ठीक है ना सारीरिक तौर पर है वह हेल्दी हो जाएगा सारी मानसिक जो भी लेजे और देखिए उन्हीं चीजों को बताया जा रहा है ठीक है ना तो पढ प्रकार से खिला पिला रहे हैं ठीक है न है दिन में आप पानी का ध्यान दे रहे हैं कि कितने गलास पानी पी ले रहे हैं बार बार बोल के देजिए और आदे गिलास तो पीएगा, वैसे तो बच्चे सारे दिन खेलते रहते हैं, दूद दिन में दो गिलास तो कम जब बच्चे दूद पी ले हैं, ठीक है ना, तो इन चीजों को आप थोड़ा बहुत खिलाइए, अभी देखिए, महीने भर वास आप ऐसे करिए, और क्या है ही ज बच्चों को बताया, जरा बच्चे ले रहे हैं, या फिर स्वाइम भी ले रहे हैं, तो देखिए क्या प्रभाव पड़ता है, महस्तित के पर विकास पर प्रभाव पड़ेगा, आपका विकास स्वस्त होगा, हेल्दी होगा, आप किसी तरह का सोच विचार, वो को पोसर देंगे तो इसमरीती बढ़ेगे, देखिए, इसमरीती बढ़ेगे, ठीक है ना, उसको लर्न करने की वो जो पावर होता है वो ज्यादा उसके अंदर होगा, सही बात है, बच्चा एनर्जी फुल रहेगा हर तरीके से, तो आपको बार बार किसी चीज को रिपीट नहीं करवाना पड़ेगा, याद नहीं करवाना पड़ेगा, दिमागी तोर से उसकी चमता क्या होगी, ठीक है ना, ध्यान देने की अवध ही है, यही देखिए, देखिए मैं उपर ही बता दिए, यह ध्यान देने की अवध ही है, और क्या बढ़ेगा, एकागरता बढ़े ठीक है ना एक आग्रता बढ़ेगा ठीक है ना अब ऐसा वह कोई बदमासिका काम नहीं करेगा जो आप एक बार कह देंगी अगर वह एनरजी पुर आधे गंटे बैठने कहेंगी तो आधे गंटे बैठके पड़ेगा तो उसी चीजों को बताया जा रहा है ठीक है ना स्वास के साथ सक्रिय रूप से पार्यस परिक्रिया इससे अनुपस्थिती में कमी और फेल होने तथा इसकूल की पढ़ाई बीच में छोड़ देने का जोखिम कम होता है भाई क्यों नहीं कम होगा जब हमारा बच्चा आखिर बच्चे क्यों इसकूल क्लास लेने से रुख जाते है पढ़ाई चूटेगी बीच में पढ़ाई चूटेगी तो उन्हें उन चीजों के बारे में जानकारी नहीं होगी जानकारी नहीं होगी तो उसमें जब जानकारी ही नहीं है तो बच्चा लिखेगा पढ़ेगा क्या तो इन चीजों का जोखिम ही होगा और जोखिम क्यों होगा इस बात को बता रहा है कि आप सही वे में पोसड लेजिए और पोसड लेंगे तो किसी प्रकार के रोगों से ग्रसित नहीं होगे यहां तक कि फीवर भी नहीं होगा आपके बच्चे को बच्चा हेल्दी है थोड़ी बहुत इधर उधर किसी बच्चे के बगल में आम तोरपे क्या होता है यहीं फीवर ही होता है तो इसल talents प्रति दिन जाएगा तो पढ़ाई के बीच में कोई गैपिंग ही नहीं होगा कोई छोड़ने का बात ही नहीं हागा और छोड़ेगा नहीं तो सब चीजों को अपने अंदर क्या करता जाएगा इसमुरीत करता जा फिर अपनी आप पे करने लगेगा, रोज जाएगा, रोज आएगा, और उसका रूच भी पैदा होगा, क्या होगा, पढ़ाई में रूच भी पैदा, आप देखते हैं न, चार दिन बच्ची अगर स्कूल नहीं जाते हैं, तो फिर आगे बच्चे को जाने का मन भी नहीं कर लेकिन बच्चा प्रती दिन, प्रती दिन अगर स्कूल जा रहा है न, तो वो उसे प्रती दिन मन करेगा जाने का, तो इन ही बातों को मेंशन कर रहा है, अब कोई बच्चा है, अब नार्मल खाने पर बताएं, अब कोई बच्चा है, डेली आप उसे लंच बॉक्स में यह लाते समय स्कूल से दिलवाती हैं पापा ला दिया है तो वो क्या है डाइबिटीज मोटापे का सिकारा भी से बच्चा हो रहा है धीर धीर है तो इसे कम करिए ताकि बच्चा स्वास्थ आहार गरहर कड़े ठीक है ना तो देखिए आपका बच्चा स्वैम किधर आगे प्रब्लम है द्रिष्टी पर भी प्रहा होगा और द्रिष्टी हींता का जोखिम कम रहेगा ठीक है ना आप देख रहे हैं कितने प्रकार के रोग होते हैं जो अगर आप बिटमीन ए दे रहे हैं क्या दे रहे हैं बिटमीन ए दे रहे हैं अपने बच्चों को स्वैम भी ल फ्रूट वेजिटेबल है ठीक है ना पपाया हो गया पंपकीन हो गया एपल हो गया यह सब जितने लाल कलर के हैं रेड कलर के पीले कलर के हैं इसके साथ आप देखिए लौकी है लौकी बेस्ट है आप आइज अगर आपरिशन हो जाता है तो डॉक्टर लौकी प्रतिदिन ल कद्डू की सब्दी नहीं बच्चा पसंद कर रहा है तो उसके साथ पूरी दीजए कभी पराठा दीजे रोटी दीजे नहीं खा रहा है डाटी है वो डाटना आपके लिए फायदा करेगा कि जहां बच्चा यह खा ले रहा है ठीक है ना ठीक है ना देखिए कितने प्रकार के यह बिट्विन ने को क्या कहा जाता है कि प्रतिशोष के नेत्र बिट्विन कहते हैं इसे यही कहते ही है प्रति नेत्र विटमिन ठीक है ना और ये टोटल विटमिन में मिलता है जिसमें क्या लाल और पीले सब्जी जो भी देखिए उठा के लिए ये खाईए ठीक है ना इसके अलामा लौकी और तरोई ठीक है ना तो आईए देखते हैं और देखिए नाइट ब्लेंड जीरो थलप मिया सब्सक्राइब कितने तरह के वो धीरे धीरे स्टेप वाइज द्रिष्टी हिंता पर ले जाता है बहुत ही खतरनाक बीमारी फिर होने लगते हैं धीरे धीरे तो इससे दूर रहिए स्वास्त रहिए और पढ़ते रहिए मस्त रहिए अगर क्लास अच्छा लगे समझाने का तरीका अच्छा लगे और अगर कुछ गलती से हमसे लेटर मेंसन हो जाए गलत लेटर मेंसन हो के तो फ्रेंट्स बोलने के चक्कर में मैं उसे लिख जाती हूं ठीक है ना फ्रेंट्स तो कमेंट बाक्स में उसके लिए जरूर मेंसन करिएगा जहां भी मैं गलत लेटर लि तो प्लीज फ्रेंट, ज्यादा से ज्यादा लाइक और शब्लाँ करिए और इसे सेर करेए ठीक है ना प्रेंट त्याकि मेरी विश्चाह को और बड़ाएं कि मैं आप लोगों के लिए और अच्छे सी प्रियास करो की और आगे प्रियास करो कि सको ठीक है ना कि आज का ख्लास हम यहीं समाप्द करते क्योंकि कुपूसर्ड हम जब सुरू करेंगे क्या अच्छा इसे बेख लेते हैं पोषट को प्रभावित करने वाले कारक्त हम नेृग्ष आगले क्लास में देखेंगे लेक्चर में ठीक है ना इसे देख लेते हैं थोड़ा कुपू है सामानी पोषड को क्या कह रहा है दाहिनी का आप जो बना ले रहे हैं खा ले रहे हैं उसमें भी अगर आप बदलाव कर दीए तो वह क्या है कुपोषड हो जाएगा अभी बता रहे हैं हम आपको जब पोशक तत्तो का अंतर ग्रहर शरीर द्वारा अपेच्छित मात्रा में कम या अपेच्छित मात्रा से अधीक हो तो उसका परिडाम कुपोशड होता है ठीक है ना अर्था देखिए कुपोशड ज्यादा खाने से भी होता है और कम खाने से भी होता है पोशड अतिपोशड का रूप भी ले सकता है ठीक है ना अतिपोशड का भी रूप ले सकता है और अलप पोशड का भी रूप ले सकता है पोशक तत्वों में अधिक अंतर ग्रहर सेवन से अति पोशड होता है अर्था ज्यादा जब आप ग्रहर करते हैं तो अति पोशड होता है परियाप्त मातरा में पोशक तत्वों के अंतर ग्रहर सेवन से अल्प पोशड होता है जब आप कम लेंगे तो अल्प पोशड कहते ह कि पूपोसर का अत्यांत महत्वपूड कारण है अहार की गलत विकल्प के प्रति अभिरूच का साइमोजन हो शकता है ठीक है अब देखिए कि लिए बता है हमने आपको पढ़ाया है कि अनौरेक्सिया क्या है बुल्मीया क्या है अब वो एनौरेक्सिया में क्या करते हैं कि इतने स्लिम बाडी दिखाने के चकर में रहते हैं और क्या कूपोसर से घ्रासित हो जाते हैं ठीक है न जो बुल्मीया है न उसमें भी वही काम करना चाहते हैं बनाना चाहते हैं लेकिन उसमें क्या करते थोड़ा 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 दित सारे दिन खाते थोड़ा आप मैं तो थोड़ा खा रहूों मैं तो थोड़ा खnt真 एक ठालेते हैं अब क्या होता ऻुआ अधिक्तत के शिकार से होता है बुल्मिया this ठीक है ना मैंने आपको पढ़ाया क्लास में अच्छ देखिएगा तो इसी बात को यहां पर मेंसन किया है कि जो यह क्या करते हैं कि सूरा आवस्था में इस प्रकार से कुपोषण हो जाता है इनके चक्कर और बाकी तो जो भाली आवस्था है और जो भी व्यास्क आवस्था उनके लिए इस प्रकार से बता है या तो ज्यादा खालेंगे या तो कम खालेंगे अब आज कल देख रहा है ना जितने भी छोटे-छोटे बच्चे है न वो क्या अधिक्ता के कारण ही हो रही है उनमें कुपोषण ठीक है ना सो फ्रेंट्स आज का क्लास यहीं समार्थ कर करते हैं फ्रेंट्स ज्यादा से ज्यादा लाइक और सब्सक्राइब करिया नेक्स्ट अगली क्लास में नेक्स्ट अगली लेक्चर में मिलते हैं सो फ्रेंट्स तब तक के लिए बाबाए